क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत क्षेत्र क्षेत्रज्ञ योर्ज्ञानम यतज् ज्ञानम मतम मम। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद् गीता के तेरहवें अध्याय का दूसरा श्लोक है जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है क्षेत्रज्ञं चापि माम, अर्थात और क्षेत्रज्ञ का मुझे भी, विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत, अर्थात ज्ञान है पूरे क्षेत्र में हे भारत। क्षेत्र क्षेत्रज्ञ योर ज्ञानम, अर्थात क्षेत्र क्षेत्रज्ञ का जो ज्ञान है, यतज् ज्ञानम मतम मम, अर्थात यहाँ वही ज्ञान है मेरे मत में। तो श्री कृष्ण यहाँ पर क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ को समझाने के पश्चात अब कहते हैं कि इस संसार के सभी ज्ञाताओं में उपस्थित सार्वभौमिक ज्ञाता के रूप में मैं हूँ और इस प्रकार से मुझे संपूर्ण क्षेत्र का ज्ञान है। और वे आगे कहते हैं कि ज्ञान और ज्ञाता की इस परस्पर निर्भरता का ज्ञान ही वास्तविक ज्ञान है। तो पिछले श्लोक में हमने समझा ही था कि इस सृष्टि में प्रत्येक क्षेत्रज्ञ को जो ज्ञान है वह उसका क्षेत्र है, अर्थात क्षेत्र जो है वह क्षेत्रज्ञ पर निर्भर करता है। अर्थात ब्रह्मांड जो है जिसको जिसको हम अनुभव कर रहे हैं, तो हम ब्रह्मांड को जिस प्रकार से अनुभव कर रहे हैं वह हम पर निर्भर करता है कि हमारा ज्ञान कैसा है। जिस प्रकार का हमारा ज्ञान होगा उसी प्रकार से हम इस ब्रह्मांड को अनुभव करेंगे। तो अब यहाँ पर श्री कृष्ण उसी विचार पर आगे कहते हैं कि अपितु जो क्षेत्रज्ञ हैं, जो सामान्य क्षेत्रज्ञ हैं, उनको उनके उनके क्षेत्र का ज्ञान है तो वह अपने अपने दृष्टिकोण से इस संपूर्ण ब्रह्मांड को अनुभव कर रहे हैं, किंतु उन सभी के भीतर उपस्थित जो सार्वभौमिक ज्ञाता है वह मैं हूं। तो इस प्रकार से मैं सभी क्षेत्रों का ज्ञाता हूं और क्योंकि मैं सभी क्षेत्रों का ज्ञाता हूं इस कारण से मुझे ज्ञान जो है वह संपूर्ण है, पूरे क्षेत्र का ज्ञान है। तो मेरा जो ज्ञान है वह पूर्ण है, जबकि प्रत्येक क्षेत्रज्ञ का ज्ञान जो होता है वह पूर्ण नहीं है, क्योंकि वह सीमित है, वह अपने दृष्टिकोण से ही देख पाता है, उसकी इंद्रियां जितना उस उसको बता पाती हैं केवल उतना ही ज्ञान उसको हो पाता है। किंतु क्योंकि श्री कृष्ण सभी में क्षेत्रज्ञ के रूप में उपस्थित हैं, सभी में ज्ञाता के रूप में उपस्थित हैं, तो इस कारण से उनको पूर्ण ज्ञान है, वह संपूर्ण ज्ञान रखते हैं।
तो यदि हमें भी संपूर्ण ज्ञान चाहिए तो हमारे लिए जो उपाय है वो यही है कि हम स्वयं को श्री कृष्ण के साथ में जोड़ लें। यदि हम स्वयं को श्री कृष्ण के साथ में जोड़ लेंगे तो हम भी तब संपूर्ण क्षेत्र के ज्ञाता हो जाएंगे। अब यहाँ पे आप इस बात को भी समझिए कि इसका अर्थ ये नहीं है कि ये जो हमारा छोटा सा मस्तिष्क है इसमें हमारे लिए संपूर्ण ब्रह्मांड का ज्ञान उसमें उपस्थित हो जाएगा, ऐसा नहीं है। किंतु यदि हम श्री कृष्ण की ओर समर्पण कर दें तो जिस भी ज्ञान की हमें आवश्यकता होगी उस ज्ञान को श्री कृष्ण हमें प्रदान कर देंगे अपने उस कोष में से जहाँ पर कि उन्हें संपूर्ण सृष्टि का ज्ञान है, संपूर्ण क्षेत्र का ज्ञान है। तो वह ही ज्ञान वास्तव में ज्ञान है, क्योंकि तभी हमें संपूर्ण ज्ञान हो सकेगा। तो वही संदेश था यहाँ पर इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।